Assalamu alaikum, my dear YouTube friends. आज हम यह बहुत खुबसूर सा neckline बनाएंगे. इसको आप हर तरह की color के उपर बना सकते हैं. शेफून के कपड़े के उपर बना सकते हैं, कॉटन के उपर बना सकते हैं, जिस कपड़े के उपर चाहें, आप यह वाला जो design है, यह बना सकते हैं. यह मैं इसके 3 strands उज़ कर रही हूँ, आप इसमें कोई सा भी color का धागा यूज़ कर सकते हैं, यह double shade का धागा है, जो मैं यूज़ कर रही है, आप single shade भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें, अगर आप चाहें, तो. यह आपने इतना stitch लेना है, जितना यह मैंने लिए है, और फिर इस यहां से यह खतम हुआ था, वही से हमने यह needle को निकालना है. झालना है, जितना यह जो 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 ज झाल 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 प्रेंच नौर्स के साथ फिल कर लेंगे और डिफ्रेंट शेड यूज़ करेंगे इनके लिए आप सेम शेड भी यूज़ कर सकते हैं झाल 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 यह देखिए कितना खुबसरा सा हमारा यह नेक लाइन बन गया है यह आप गलेटी उपर इसी तरीके से ट्रेस करके किसी भी कलर में यह बना सकते हैं अगर आप चाहें तो इसमें पर्ज भी लगा सकते हैं और यहाँ पर आप पाइपिंग लगाएंगे या फिर आप यही होफिले आपनों को बहुत पसंद आया होगा प्लीज से फैमिल फ्रेंड के साथ शेक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे फेस्बूक पीज को लाइक करें थैंक यू झारप्सेя पाइपिंग इवले होगा को लाइब गर आप होगा पाइव्या सेतस्सेयर dismissal के स्चिस्सक्ति Nedra